जी हाँ, आपने सही सुना, अब हमारे बीच मशहूर एक्टर इरफान खान नहीं रहे। बता दें दोस्तों, दो साल पहले इन्हें ब्रेन ट्यूमर हुआ था। ये कोकिला बेन अस्पताल के आईसीयू में भर्ती थे और अचानक तबीयत खराब हो जाने से आज 29 अप्रैल को इनकी मृत्यु हो गई। दोस्तों बता दें, कुछ दिन पहले शनिवार को इनकी मां का निधन हुआ और दोस्तों इनकी तबीयत इतनी ख़राब थी कि ये अपने मां के अंतिम संस्कार में भी नहीं जा पाए। दोस्तों बता दें कि इनका फिल्मी करियर इतना अच्छा था कि इनको पान सिंह तोमर के लिए नेशनल अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। दोस्तों बता दें, इनका जन्म इनका जन्म 7 जनवरी उन्नीस सौ सड़सठ को हुआ था और मृत्यु आज 29 अप्रैल 2020 को हुआ है, जो कि बहुत ही दुखद है। अब आइए दोस्तों पढ़ते हैं स्पेशल करेंट अफेयर्स 20 प्लस। इससे पहले दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, यह चैनल नया है, कृपया इसे लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इस छोटे से वीडियो को बनाने में दोस्तों ढेर सारे घंटे लगते हैं। प्लीज़ इसे लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। आइए देखते हैं। पहला प्रश्न है, इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च ने भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट घटाकर कितना किया है? बताइए। 1.9 परसेंट, one point nine percent. Next है, भारत और किस देश के बीच होने वाला युद्ध अभ्यास पिच ब्लैक 2020 कोविड 19 के चलते रद्द कर दिया गया है? बताइए। ऑस्ट्रेलिया। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच होने वाला युद्ध अभ्यास पिच ब्लैक 2020 रद्द कर दिया गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में एयरटेल ने किस कंपनी के साथ एक बिलियन डॉलर का समझौता किया है? नोकिया के साथ, नोकिया के साथ। नेक्स्ट है, हाल ही में किस बैंक ने स्वयं सहायता समूह के लिए विशेष ऋण योजना शुरू की है? बताइए। इंडियन ओवरसीज बैंक ने, इंडियन ओवरसीज बैंक ने स्वयं सहायता समूह के लिए विशेष ऋण योजना शुरू की है। नेक्स्ट है, किस धावक पर डोपिंग टेस्ट में फेल हो जाने के कारण चार साल का बैन लगा है? झूमा खातून। झूमा खातून धावक पर डोपिंग टेस्ट में फेल हो जाने के कारण चार साल का बैन लगा है। नेक्स्ट है, कोविड नाइन्टीन के लिए प्लाज्मा थेरेपी शुरू करने वाला पहला सरकारी अस्पताल, पहला सरकारी अस्पताल कौन बना है? के जी एम यू लखनऊ में है, के जी एम यू लखनऊ में है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने कोविड नाइन्टीन रोगियों के सेवा के लिए कर्मी बोट, कर्मी बोट रोबोट लॉन्च किया है? दोस्तों केरल ने, केरल ने कोविड नाइन्टीन रोगियों के सेवा के लिए कर्मी बोट रोबोट लॉन्च किया है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस पाकिस्तानी क्रिकेटर पर भ्रष्टाचार के चलते प्रतिबंध लगाया गया है? उमर अकमल पर, उमर अकमल पर जो कि पाकिस्तानी क्रिकेटर हैं, उनको भ्रष्टाचार के चलते प्रतिबंध लगाया गया है। नेक्स्ट है, किस महारत्न कंपनी ने लेह और दिल्ली में हाइड्रोजन कार और बस लाने की परियोजना शुरू की है? एनटीपीसी ने। एनटीपीसी महारत्न कंपनी दोस्तों है जिसने लेह और दिल्ली में हाइड्रोजन कार और बस लाने की परियोजना को शुरू कर दिया है।
नेक्स्ट है, हाल ही में किस पूर्व नासा प्रमुख का निधन हो गया दोस्तों? जेम्स एम बेक्स का, जेम्स एम बेक्स का। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश ने कोविड सेफ नामक कोरोना वायरस ट्रैकिंग ऐप लॉन्च किया है? ऑस्ट्रेलिया ने। ऑस्ट्रेलिया देश ने कोविड सेफ नामक कोरोना वायरस ट्रैकिंग ऐप लॉन्च किया है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश के भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण ने चंद्रमा का पहला डिजिटल भूवैज्ञानिक नक्शा जारी किया है? अमेरिका ने। अमेरिका देश के भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण ने चंद्रमा का पहला डिजिटल भूवैज्ञानिक नक्शा जारी किया है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने ठीक होने वाले प्रत्येक कोविड नाइन्टीन रोगी को दो हज़ार रुपये देने की घोषणा की है? आंध्र प्रदेश राज्य सरकार ने। आंध्र प्रदेश राज्य सरकार ने ठीक होने वाले प्रत्येक कोविड नाइन्टीन रोगी को दो हज़ार रुपये देने की घोषणा की है। नेक्स्ट है, हाल ही में विजय मिश्रा का निधन हो गया, वे कौन थे? वे दोस्तों एक लेखक थे। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत ने किस देश को एक लाख हाइड्रोक्लोरोक्विन टैबलेट और पचास हज़ार सर्जिकल दस्ताने भेंट किए हैं? बांग्लादेश को। बांग्लादेश को भारत ने एक लाख हाइड्रोक्लोरोक्विन टैबलेट और पचास हज़ार सर्जिकल दस्ताने भेंट किए हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में ब्रिक्स देशों की बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है? विदेश मंत्री एस जयशंकर ने। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने ब्रिक्स देशों की बैठक में भारत की ओर से प्रतिनिधित्व किया है। ब्रिक्स का फुल फॉर्म दोस्तों आपको मालूम है, ब्राजील, रूस, इंडिया, चीन, साउथ अफ्रीका होता है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सभी सार्वजनिक सभाओं पर 30 जून तक प्रतिबंध लगा दिया है? उत्तर प्रदेश सरकार ने। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने शून्य ब्याज ऋण योजना की शुरुआत की है दोस्तों? आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी ने। वाई एस जगनमोहन रेड्डी ने। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने कोविड नाइन्टीन प्रबंधन पर एक कैबिनेट समिति का गठन किया है? बताइए। पश्चिम बंगाल सरकार ने। पश्चिम बंगाल राज्य सरकार ने कोविड नाइन्टीन प्रबंधन पर एक कैबिनेट समिति का गठन किया है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने कोविड नाइन्टीन से मरने वाले पत्रकारों के परिवारों को पंद्रह लाख रुपए देने की घोषणा की है? बताइए। उड़ीसा राज्य सरकार ने। उड़ीसा राज्य सरकार ने कोविड नाइन्टीन से मरने वाले पत्रकारों के परिवारों को अब पंद्रह लाख रुपए देने की घोषणा की है। नेक्स्ट है, हाल ही में सार्क के स्वास्थ्य मंत्रियों के सम्मेलन की मेजबानी किसने की है? पाकिस्तान ने। पाकिस्तान ने सार्क के स्वास्थ्य मंत्रियों के सम्मेलन की मेजबानी की है दोस्तों।
आइए दोस्तों हम बात करते हैं कोरोना से जुड़े सभी ऐप जो अभी हाल ही में लॉन्च हुए हैं, जो केंद्र, राज्य व देश विदेश से संबंधित हैं। आइए देखते हैं। भारत सरकार द्वारा क्या-क्या दोस्तों लॉन्च किया गया। कोरोना कवच, यह एक ट्रैकिंग ऐप है दोस्तों। नंबर टू है दोस्तों आरोग्य सेतु, यह भी एक ट्रैकिंग ऐप ही है, लेकिन यह ग्यारह भाषाओं को सपोर्ट करती है। थर्ड है दोस्तों चैटबॉट, यह व्हाट्सअप चैटबॉट है दोस्तों, इसे पीएम मोदी जी ने अनाउंस किया था। फोर्थ है कोविड नाइन्टीन फीडबैक, जो कि कोरोना वायरस से पीड़ित व्यक्तियों से फीडबैक लेने के लिए इसे बनाया गया है दोस्तों। इसमें कोरोना कवच और आरोग्य सेतु आपके एग्जाम की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है, इसे आप याद रखिएगा। आइए पढ़ते हैं अदर स्टेट के बारे में। गोवा ने test yourself Goa app launch किया। गोवा ने test yourself Goa app launch किया। गोवा ने सेल्फ असेसमेंट टूल्स भी लॉन्च करने वाला पहला राज्य बना है। ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। पंजाब ने गोवा पंजाब ऐप लॉन्च किया, जो कि ट्रैकर ऐप है। पंजाब पूरी तरह से कर्फ्यू लगाने वाला पहला राज्य बना है, ये भी इम्पोर्टेंट है आपके लिए। कर्नाटक ने corona watch mobile app launch किया दोस्तों। कर्नाटक ने corona watch mobile app launch किया। इसके साथ ही साथ कर्नाटक ने क्वारंटीन वॉच ऐप लॉन्च किया तथा कर्नाटक ने ही नमस्ते ओवरहैंड अभियान भी शुरू किया। ये तीनों दोस्तों आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। महाराष्ट्र ने महाकवच ऐप लॉन्च किया। महाराष्ट्र ने महाकवच ऐप लॉन्च किया। पांडुचेरी ने test yourself Pondicherry app launch किया। तमिलनाडु ने COVID nineteen quarantine monitor app launch किया। दोस्तों आपके लिए इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र ने कौन सा ऐप दोस्तों लॉन्च किया? महाकवच ऐप लॉन्च किया। केरल ने गॉक डायरेक्ट ऐप लॉन्च किया। केरल ने ही ब्रेक द चैन अभियान शुरू किया था। केरल ने ही ब्रेक द चैन अभियान शुरू किया था तथा झारखंड ने e pass Pragya mobile app launch किया। आइए पढ़ते हैं राजस्थान के बारे में। राजस्थान ने राजकॉप सिटीजन ऐप लॉन्च किया। राजस्थान ने राजकॉप सिटीजन ऐप लॉन्च किया। राजस्थान ही एक ऐसा राज्य है जो पूरी तरह से लॉकडाउन लागू करने वाला पहला राज्य है। ये दोनों ही क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। सेकेंड वाला तो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि राजस्थान पूरी तरह से लॉकडाउन करने वाला, लागू करने वाला पहला राज्य है दोस्तों।
दिल्ली सरकार ने अभी हाल ही में फाइव टी प्लान शुरू किया। फाइव टी प्लान शुरू किया, जिसका अर्थ ये है दोस्तों, T test, T trace, T treatment, T team work, T tracking. दोस्तों ये पांचों टी जो है कोरोना वायरस से पीड़ित मरीजों से संबंधित है। यह ऐप बहुत ही चर्चित है, जिसके लिए दिल्ली सरकार की सराहना की जा रही है। नेशनल कैपिटल रीजन नोएडा ने भी नोएडा अथॉरिटी आपूर्ति सुविधा ऐप लॉन्च किया, जो घरेलू सामानों की होम डिलीवरी के लिए बनाया गया है। आइए पढ़ते हैं अदर कंट्री के बारे में। इजराइल ने हैमजन ऐप लॉन्च किया, जो कि कोविड नाइन्टीन ट्रैकर ऐप है। इजराइल ने हैमजन ऐप लॉन्च किया। नेक्स्ट है दोस्तों, सिंगापुर ने ट्रेस टुगेदर ऐप लॉन्च किया, जो कि कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग ऐप है। सिंगापुर ने ट्रेस टुगेदर ऐप लॉन्च किया, जो कि कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग ऐप है। यूरोप ने पे पीटी प्रोजेक्ट लॉन्च किया। यूरोप ने पे पीटी प्रोजेक्ट लॉन्च किया, जिसका दोस्तों फुल फॉर्म है pan European privacy preserving proximity tracing. Pan European privacy preserving proximity tracing होता है दोस्तों। बांग्लादेश ने भी एन सी नाइनटीन श्रीम लॉन्च किया। बांग्लादेश ने भी एन सी नाइनटीन श्रीम लॉन्च किया, जिसका फुल फॉर्म है novel COVID nineteen situation reports and interactive map. Novel COVID nineteen situation reports and interactive map. इसी प्रकार दोस्तों यूनाइटेड किंगडम ने भी यूनाइटेड किंगडम ने भी कोविड सिम्टम ट्रैकर लॉन्च किया। इसे भी जानिए दोस्तों, नागालैंड ने भी self declaration COVID nineteen app launch किया। नागालैंड ने भी self declaration COVID nineteen app launch किया। दोस्तों कोरोना वायरस से इतने क्वेश्चन है दोस्तों कि पार्ट बताना बड़ा मुश्किल, फिर भी हम 50 प्लस क्वेश्चन 5 मिनट में जल्द ही ला रहे हैं। थैंक यू दोस्तों।